हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो CRPF head constable ministerial SI steno की एग्ज़ाम 22 से 28 फरवरी के बीच में चलने वाले थे, लेकिन कुछ कारणों की वजह से अब ये एग्ज़ाम आप लोगों के 11 मार्च तक चलने वाले हैं। तो इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे CRPF head constable ministerial SI steno की टाइपिंग डेट क्या रहेगी, कितना टाइम मिलेगा आप लोगों को, जिन बच्चों के अगर 40 नंबर आते हैं क्या उन लोगों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस पर भी बात करेंगे। हिंदी इंग्लिश में कितने वर्ड आपको टाइप करने होंगे, इस पर भी बात करेंगे। टाइपिंग की जो डेट है एग्जिट वो क्या रहेगी, इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक उससे ज़रूर करें। जो भी नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग आंसर की के बारे में जान लीजिए कि CRPF head constable ministerial SI steno की आंसर की कब तक जारी की जाएगी। अगर हम आंसर की की बात करें तो आंसर की जो है आप लोगों की 14 से 17 मार्च के बीच में आंसर की जारी कर दी जाएगी। रिजल्ट की बात करें तो इसका जो रिजल्ट है 10 से 11 अप्रैल के बीच में जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट आने में देरी क्यों हो रही है, क्या इसका कारण है, तो मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि सीआरपीएफ एसआई में कुछ समस्या होने के कारण रिजल्ट आने में देरी हो रही है। ठीक है, पहले ये एग्ज़ाम आप लोगों के 22 से 28 फरवरी के बीच में चलने वाले थे, लेकिन अब ये एग्ज़ाम आप लोगों के 11 मार्च तक चलेंगे। समस्या यही है कि सीआरपीएफ एसआई में कुछ समस्या होने के कारण रिजल्ट आने में देरी हो रही है। सेकंड फेज में आपका आ जाता है टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट की आप तैयारी करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा। अगर मैं टाइपिंग टेस्ट की बात करूं तो टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड जो हैं 21 अप्रैल को रिलीज़ कर दिए जाएंगे। टाइपिंग टेस्ट की डेट क्या रहने वाली है ये भी जान लीजिए। देखिए टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है 28 अप्रैल से 12 मई के बीच में टाइपिंग टेस्ट की डेट रहेगी। तो टाइपिंग जो है आप लोगों की 28 अप्रैल से शुरू होकर 12 मई तक चलने वाली है। कट ऑफ जो है आपका मिनिमम क्राइटेरिया के बीच में रहेगा, ये भी आपको ध्यान में रखना है। काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि इसका फाइनल रिजल्ट कब तक आ जाएगा, तो फाइनल रिजल्ट के बारे में भी जान लीजिए आप लोग। तो इसका जो फाइनल रिजल्ट है जुलाई के फर्स्ट वीक में इसका फाइनल रिजल्ट जो है वो घोषित कर दिया जाएगा। टाइपिंग के लिए जो आवश्यक टिप्स हैं उनके बारे में भी जान लीजिए आप लोग। एक कुशल टाइपिस्ट होना चाहिए सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल पद के लिए पात्र होने के लिए। उन्हें जल्दी और कुछ संबंधों के साथ टाइप करने में सक्षम होना चाहिए। आप लोगों के पास समय बहुत ही कम है, तो टाइपिंग के लिए आप प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए अभी से। अगर नहीं कर रहे हैं तो शुरू कर दीजिए, अगर करना शुरू कर दिया है तो अच्छी बात है। वे उम्मीदवार जो अंग्रेजी भाषा के रूप में चुने गए हैं उन्हें प्रति मिनट कम से कम 35 अक्षर टाइप करने में सक्षम होना चाहिए। गति की गणना टाइपराइटर के बजाय कंप्यूटर का उपयोग करके ही जाना चाहिए, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपने इंग्लिश भाषा में चूज़ किया होगा टाइपिंग तो आपको इंग्लिश भाषा में प्रैक्टिस करनी है। अगर आपने हिंदी भाषा में चूज़ किया होगा तो आपको हिंदी भाषा में टाइपिंग करनी होगी वहाँ पर। ठीक है, जिन ब्लॉग ने हिंदी को अपनी भाषा के रूप में चुना है उन्हें कंप्यूटर पर प्रति मिनट 30 अक्षर टाइप करने में सक्षम होना चाहिए।
मेधावी परीक्षण, हेड कांस्टेबल के लिए सहायता परीक्षा। कंप्यूटर कंप्यूटर पर 35 शब्द प्रति मिनट की न्यूनतम गति के साथ अंग्रेजी टाइपिंग, ये आपको ध्यान में रखना है। कंप्यूटर पर हिंदी न्यूनतम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अंग्रेजी में प्रति घंटे 10,500 का अपसात, हिंदी में प्रति घंटे 9,000 का अपसात, कंप्यूटर पर प्रत्येक शब्द के लिए औसत 5 का अपसात होना चाहिए। तो इतनी स्पीड होनी चाहिए आप लोगों के लिए, तभी आप टाइपिंग टेस्ट पास कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप फर्स्ट फेज का एग्जाम क्रैक कर लेते हैं, यानी कि जब आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं, रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद जब आपकी टाइपिंग होगी, सबसे बड़ी समस्या आ जाती है बच्चों के सामने टाइपिंग की। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। इसलिए मैं आपको अपने हर वीडियो में बार बार बोलता हूँ कि आप टाइपिंग की प्रैक्टिस बराबर करते रहिए आप लोग, ठीक है। अगर नहीं कर रहे हैं तो स्टार्ट कर दीजिए, अगर करना शुरू कर दिया तो अच्छी बात है। तो देख सकते हैं इसमें हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लगभग इसमें 1315 पोस्ट थे और assistant sub inspector SI steno के 143 पोस्ट थे। तो टाइपिंग की स्पीड मैंने आप लोगों को बता दी है कितनी इतनी रहनी चाहिए, और assistant sub inspector SI steno में कितनी स्पीड रहनी चाहिए ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और पल पल की अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सभी बच्चे, जो भी न्यू बच्चे हैं, या फिर आप सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने फॉर्म फिल किया है सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ का, तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। क्लासेज चालू हैं आप लोगों की, शाम को 7 बजे आप लोगों को क्लास मिल जाती है। तो ऐसी अपडेट के लिए चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।